के तैयार है पपड़ी वाली चाट। हेलो, नमस्ते जी सभी को। आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और मैं आज फिर हाजिर हूँ आपकी सेवा में एक और नई वीडियो लेके। और आप देख सकते हैं चाट खा के पायल कितनी कुछ ज़्यादा खुश है। तो चलिए बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने मैदा छान लिया है। मेरे पास ये लगभग दो किलो मैदा है तो दो किलो में से मैंने थोड़ी सी बचा ली है। तो उसमें से मैं दो तरह की मतलब चार पांच तरह की मठड़ी बनाऊंगी, कुछ फीकी, हल्की फीकी और कुछ नमक की। तो दो कप तो मैंने लिए गुड़ के सेव बनाऊंगी उसके लिए, और दो कप मैं ले लेती हूँ ये जो पपड़ी वाली चाट बनती है ना उसके लिए, जो हल्की मठड़ियों पर ही दही मसाला डाल के देते हैं। तो इसमें मैंने हल्का सा नमक डाल लिया है और जो मैं मठड़ी बनाऊंगी उसके लिए मैंने डाल ली है अजवाइन भी क्रश करके। इस दूसरे वाली में नहीं डालूंगी जिसकी मैं शक्कर पारे बनाऊंगी, मतलब गुड़ के सेव बनाऊंगी और वैसी मठड़ी बनाऊंगी। केवल इसी में अजवाइन डाली है क्रश करके। अब इसमें मैं मोयन डाल लेती हूँ। ये एक किलो से थोड़ी सी ज़्यादा मैदा है तो इसमें मैं लगभग डेढ़ कप के आसपास मोयन डाल लूँगी। और ये इधर चार कप है तो चार कप में एक कप मोयन डालूंगी, क्योंकि तिहाई का मोयन डलता है लगभग। अगर एक किलो है तो आप उसमें एक पाव या तीन सौ ग्राम तक डाल सकते हैं। तो इसमें मैं एक कप ये डाल लूँगी, चार कप मैदा है। तो ये बहुत अच्छी सी खस्ता करारी बन जाएंगी हमारी मठरी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले मैं नमक वाला और अजवाइन वाला ही गूँथ लेती हूँ। मैंने दोनों मिक्स करके रख लिया है और हल्का सा गुनगुना सा पानी लिया है मैंने, कप से ही मेजर कर रही हूँ मैं। ये दो कप में आटा लग गया पूरा एक तरफ का, और दूसरे वाले में दो कप में से थोड़ा सा आटा बच गया, दो थोड़ा सा पानी बच गया सॉरी। और ये मैंने लगा के अलग रख दिया। और ये मठड़ी वाले को अब मैं सेट कर लेती हूँ जिसकी मुझे मठड़ी बनानी है। तो पहले मैं बनाऊंगी इसके शक्कर पारे। तो जब तक शक्कर पारे काटूंगी तब तक ना मंदी गैस पे मैं ऑयल गर्म होने के लिए रख देती हूँ। cooking ऑयल आप कोई सा भी ले सकते हैं, मैंने सपोला का लिया है। और ये सरसों के तेल में तो नहीं बनती हैं क्योंकि थोड़ी स्मेल सी आती है। तो अब मैं इसको बिल्कुल चकोर काट के थोड़े मोटे ही बना रही हूँ मैं, बिल्कुल पतले पतले से नहीं बना रही क्योंकि वो थोड़े से ना जल से जाते हैं, खाने में थोड़े से ज़्यादा ही वैसे हो जाते हैं, तो इसे नरम से रहेंगे। और ये मैं काट के रख लूँगी, तब तक ऑयल गर्म हो जाएगा।
और सारे ये इस तरह काट लूँगी, कुछ काजू बनाऊँगी और कुछ बनाऊँगी मठड़ी। तो ये एक बार के मैंने फ्राई होने के लिए डाल दिए और दूसरी बार के लिए मैं अब वो काट के रख दिया मैंने, जो मुझे ऐसे ही शक्कर पारे, नमक पारे बनाने थे। और अभी मैं काट रही हूँ काजू। तो इसके लिए मैंने ये एक हाजमोला का ढक्कन लिया है। हाजमोला की जो शीशी आती है ना, तो उसका ढक्कन है, ये लोहे का है, मतलब सिल्वर का, तो इससे आराम से कट जाते हैं, प्लास्टिक वाले से कटते नहीं हैं। तो हाजमोला का एक ढक्कन ले लिया है, थोड़े बड़े से ही कटे हैं इससे। रूह की जो बोतल होती है ना, उससे बहुत अच्छे कटते हैं, थोड़े छोटे छोटे कटते हैं, लेकिन फ़िलहाल मेरे पास वो नहीं थी तो मैंने इसी से काट लिए। और ये भी सारे कट करके रख लूँगी और बारी बारी से सबको फ्राई कर लूँगी। और ये बिल्कुल ऐसे लगते हैं देखने में जैसे रियल काजू हों। और ये आप देख सकते हैं, पहला बैच बन के तैयार हो सक हो गया है। देखो कितना अच्छा है ना, बिल्कुल अंदर तक सिके हैं। और अब ये जो जिसमें मैंने अजवाइन नहीं डाली थी ना, वो वाला आटा है, इसके मैं जो शक्कर पारे बनाऊंगी, मतलब गुड़ के सेव, वो काट के रख दूंगी मैं। और जो बाकी वो सेव तो मैंने काट के रख दिया, बाकी जो आटा बचा उसको भी मैंने बेल लिया है। और इसे हाजमोला के ढक्कन से ही मैं ना बिल्कुल बिल्कुल इक्वल लोइया काट लूँगी, ताकि कोई छोटी कोई बड़ी कोई मोटी ऐसा ना हो। और सबको ऐसा हल्का हल्का सा, या तो आप फोक की मदद से कर सकते हैं छेद, नहीं तो आप इस तरह कद्दूकस लें और उस पर हल्का सा इनको रोल कर दें, तो इस तरह इसमें हल्के हल्के से होल बन जाते हैं। तो ये आपको बहुत इजी हो जाएगा। आप मोटी तरफ से करना चाहते हैं तो इस तरह कर लें, मोटी तरफ से थोड़े और अच्छे से राउंड गोल गोल से बन जाते हैं, इस तरह डोट डोट बन जाते हैं इस पर। तो आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। मैंने तो सारियों में इस तरह आप हाथ से भी हल्का सा दबा सकते हैं तो भी बन जाते हैं। देखो इस तरह मेरे शक्कर पारे और मठड़िया बनकर तैयार हो गई है। और मठड़िया भी देख सकते हैं आप कितनी अंदर तक पकी हैं, बहुत क्रंची बनी है। और ये काजू का बैच भी बन गया। अभी मैं आपको इसकी आवाज़ सुनवाऊंगी, ये कितने क्रंची हैं, कितने टेस्टी रियल से काजू लग रहे हैं बिल्कुल। और ये गुड़ के सेव उधर मैंने बनने के लिए रख दिए हैं कढ़ाई में, और इधर मैं बना लूँगी थोड़ी सी चाशनी। इसके लिए मैंने लगभग 200 ग्राम गुड़ लिया है और उसमें बिल्कुल दो घूंट पानी डाल दिया है।
और ये इधर सेव भी बन के तैयार हो गए हैं और इन्हें मैं बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करूँगी क्योंकि मेरे को इन पर गुड़ की कोटिंग करनी है, तो हल्का सा लाइट ब्राउन रखूँगी, मतलब सिक कच्चे नहीं है, सिग्गे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करूँगी। एक बैच और बचा है, इसको भी मैं सेक लूँगी, तब तक हमारी चाशनी भी बन जाएगी, क्योंकि चाशनी मैंने बहुत सिम गैस पे रखी है इसी वजह से। तो चाशनी भी ऑलमोस्ट बनने वाली है, लेकिन अभी मैं देख रही हूँ, इसको चेक कर रही हूँ, तो अभी इसमें कसर है थोड़ी सी, एक दो मिनट और लगेंगे, तब तक हमारे वो जो दूसरा बैच पड़ा है वो भी तैयार हो जाएगा और चाशनी भी तैयार हो जाएगी, तो दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। और बस अब मेरी ये जो मठरी बची है बनाने के लिए, और देखो चाशनी बन गई है, देख सकते हैं आप कितनी फ्लफी सी हो रही है। अब हम जो हमने से वो बनाए हैं फीके वाले, वो इसमें डाल के और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यह अच्छे से आराम आराम से मिक्स कर ले, क्योंकि चाशनी काफ़ी गर्म है और सेव भी गर्म है। अगर ज़्यादा ठंडे करके मिलाएंगे तो चाशनी अंदर तक नहीं जाएगी, चिपकेगी नहीं। और अभी आपको लगेगा कि ये चिपचिपे हैं, लेकिन ठंडे होने के बाद ये एकदम अलग-अलग हो जाएंगे सारे। नहीं तो आप थोड़ा सा हाथ बार-बार थोड़ी देर बाद इसको हटा सकते हैं, तो हो जाते हैं वैसे ये अलग, कोई ऐसी बात नहीं कि चिपके रह जाते हैं, क्योंकि बहुत क्रंची हो जाता है गुड़ चाशनी बनने के बाद। और मैं फिर भी एक थाली में इनको डाल के फैला दूँगी ताकि दिक्कत ना हो। थोड़ी देर बाद फिर अलट पलट दूंगी। देखो थोड़ी देर बाद मैंने इनको हल्के से हाथ से ऐसे गरम-गरम ही ऐसे अलग-अलग कर दिया था। देख सकते हैं आप कितने अच्छे हो गए हैं और कितने सॉफ्ट बने हैं, एकदम सॉफ्ट से बन के तैयार हुए हैं, बहुत ही लाजवाब। और कलर देखिए कितनी चमक है। और ये तल के तैयार हो जाएंगी दही पपड़ी, तो मेरा काम भी फिनिश हो जाएगा। काफ़ी एक डेढ़ घंटे से मैं kitchen में ही खड़ी हूँ, ज़्यादा ही टाइम हो गया है, लगभग मैं दो बजे के आसपास लगी थी और शाम के पाँच बज गए मेरे को ये काम करते करते। लेकिन वो टोटल सभी कामों में हुआ है कि भाई आटा लगाने से ख़त्म करने तक।
बन गई है सारी चीज़ें। और ये पतली पतली पपड़ी भी बन गई है, जो चाट पापड़ी बनाते हैं जिससे, देख सकते हैं आप, ये पायल की फेवरेट है। तो अभी मैं उसको एक प्लेट लगा के देती हूँ और आपको दिखाती हूँ। ये अभी हम डेकोरेट करते हैं पपड़ियों को, इतनी ही आराम से आ पाएंगी। इसके ऊपर हम डालेंगे दही।
थोड़ा सा चाट मसाला, बॉइल्ड आलू मिल गए हैं मुझे, थोड़े से रखे थे फ्रिज में। फिर से थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, हल्का सा नमक। वैसे तो चाट मसाले में नमक होता है, लेकिन डाल दे सकते हैं हल्का सा। इसके ऊपर हम डालेंगे मीठी वाली सौंठ। अभी मेरे पास ग्रीन चटनी नहीं है इस समय, लेकिन जब और सौंठ भी थोड़ी सी है, अब मैं कल बनाऊंगी सौंठ। और इसके आप ऊपर डाल सकते हैं थोड़ी सी भुजिया, इस तरह। लीजिए बन के तैयार है पपड़ी वाली चाट। लो बाबूजी चाट आ गई।
ओहो पापड़ी।
हाँ कैसा बना है, खाओ खाओ।
हम्म, वो क्या गया? हम्म।
अच्छा बना है, टेस्टी।
वाह।
मम्मी ने अच्छा बनाया, मार्केट में अच्छा मिलता है।
दोनों मम्मी वाली अच्छा है।
ओ चलो ठीक है, खा लो। मम्मी खाए आराम से, आराम से।
ये चटनी क्या? ये चटनी कहाँ से मिली?
रखा था फ्रिज में। अच्छी है ना बहुत। अभी चटनी और बनाऊंगी मैं कल, ठीक है, ग्रीन चटनी भी। तो मेरी पांच तरह की मठड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं।
मम्मी थोड़ी सी पापड़ी दे दिया।
अच्छा अभी दे रही हूँ। और पायल को इतनी टेस्टी लग रही है, पायल कह रही है मम्मी एक दो और दे दो बना के, तो बहुत टेस्टी लगे क्योंकि उसको पापड़ी वाली चाट बहुत पसंद है, इसलिए मैंने ये पापड़ी बनाई है। और ये बिल्कुल देखो बिल्कुल मार्केट जैसी बनी है, पतली पतली, क्रंची है बहुत ज़्यादा। और गुड़ के सेव तो इतने अच्छे लग रहे हैं, देखो इनकी चमक देखो आप कितनी चमक है इनमें। गुड़ के सेव तो आप ज़रूर बनाना, बहुत से ज़रूर ज़रूर बनाना, बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो चलिए फटाफट मैदा लाइए और बना लीजिए।
और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अगर channel पर पहली बार आए तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं वीडियो के शुरू में ही नहीं बोलती हूँ, वीडियो के एंड में बोलती हूँ। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हैं, नहीं अच्छा लगता कोई बात नहीं। तो मिलती हूँ फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते और राधे राधे, हैप्पी होली। सभी को होली की बहुत बहुत।